दोस्तों Total Solution milan में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो एक बोल्ट कंपनी का नेक बैंड के ऊपर है। तो ये देखिए नेक बैंड का जितना भी वायर है दोस्तों ये एकदम खराब हो गया है। इसको काट के हमको नया वायर जो है वो निकालना है, क्योंकि ये वायर इतना छोटा है कि इसको हम सेट कर नहीं पाएंगे। और इसके अंदर देखिए वाटर डैमेज हो गया है, जगह जगह में सल्फर बना हुआ है। और ये देखिए माइक के बगल में जितना भी वायर का कनेक्शन है, एकदम साइड में देखिए बैटरी का कनेक्शन है। तो यहीं पे देखिए एक पॉइंट बैटरी का जो कि पॉजिटिव वाला पॉइंट है वो एकदम बिल्कुल काला पड़ गया है, वहाँ पे जंग आ गया है सल्फर आने के बाद। और देखिए इसमें दो बटन नहीं है, ये बटन भी उखड़ गया है। तो दोस्तों एक वीडियो हम बनाएंगे कि इसका बटन अगर गुम हो जाता है तो वो बटन आपको कैसे मिल सकता है, कौन सा चीज़ से आप खोल के इसमें बटन लगा सकते हो। तो पहले हम इसको नाइफ के मदद से थोड़ा सा आ, पेस्ट लगा के इसको घिस के अच्छे से साफ कर लेंगे कि इसमें हमको साफ करने के बाद शोल्डर भी लगाना है, क्योंकि इसमें देखिए बहुत सारा जो सल्फर है दोस्तों ये एक बार में नहीं हटेगा, इसको आहिस्ता करके हटाना है। अगर आ, कोई चीज़ से आप इसको ज़बरदस्ती करते हो या घिसते हो तो ये फॉल जो है उखड़ जाएगा। थोड़ा सा हमने शोल्डर कर लिया, मैग्नीफाइंग ग्लास के नीचे हमने देख लिया है, इसको देख के हमने इसको साफ कर लिया नाइफ के मदद से। अब इसमें थोड़ा सा और भी हम पेस्ट लगाएंगे और उसके बाद अच्छे से हम सोल्ड करेंगे। जितना भी पिन पॉइंट है दोस्तों उसको हमको अच्छे से सोल्ड करना है, नहीं तो सही से कनेक्शन नहीं बनेगा दोस्तों, लूज कांटेक्ट होगा या शॉर्ट सर्किट होने की चांस रहेगा। तो देखिए जितना भी पिन पॉइंट है अभी चकाचक हो गया दोस्तों, हम इसमें कनेक्शन कर सकते। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखते रहिए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो से। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन आपको बहुत सारा जानकारी मिल जाएगा। तो देखिए इसका हम थिनर के मदद से हमने साफ कर लिया है, और भी जहाँ जहाँ पे थोड़ा बहुत सल्फर या पानी गया था तो अभी हम सर्किट को नज़दीक से दिखाते हैं। देखिए अभी बिल्कुल ये साफ हो गया है। अब इसमें हमको कनेक्शन करना है।
लेकिन उससे पहले जो नेक बैंड का वायर है दोस्तों, इतना छोटा वायर लगा हुआ है कि वायर का जो सिरा है दोस्तों वो ख़राब हो गया, आ, पानी के वजह से ख़राब हो गया। तो आप इसमें वायर छोटा पड़ जाएगा। हम अगर इसमें वो वायर है इसको हमको अच्छे से खोलना पड़ेगा। पहले एक गांठ बना हुआ है दो वायर में, तो इस गांठ को हम खोलने के बाद हम दिखाएंगे तो इस नेक बैंड को आप कैसे काट के इसका अंदर से आप वायर निकाल के फिर से इसमें कनेक्शन कर सकते हो। तो ये देखिए इसका जो वायर है जो लंबा वाला, तो उसको हम थोड़ा सा काट कर लेते, जो ख़राब हिस्सा है बात कर दिया, और जितना भी चार वायर था दोस्तों उसको भी हमने काट कर लिया है, उसका भी ख़राब हिस्सा जो है हमने बात कर दिया है। तो अभी ये देखिए स्कूप ड्राइवर के मदद से हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके जगह बनाएंगे, क्योंकि इसके अंदर जो है ग्लू पेस्टिंग किया हुआ रहता है, तो थोड़ा बहुत मजबूत रहता है जो कंपनी का आता है, अच्छा कंपनी का। और बाकी जो कंपनी का होता है वो आसानी से खुल जाता है दोस्तों। तो ये बोल्ट कंपनी का नेक बैंड है, तो इसमें ग्लू बहुत ही अच्छे से लगाया गया है। इसका जो पेस्टिंग है तो इतना अच्छा पेस्टिंग है दोस्तों, खोलने के लिए बहुत टाइम लगता है और इसको सावधानी से आपको खोलना है। तो ये देखिए हमको भी बहुत ही मुश्किल हो रहा है। तो थोड़ा केमिकल यूज़ करने से या पेट्रोल वगैरह यूज़ करने से हो सकता है थोड़ा आसानी से निकल जाता है, लेकिन मैं ऐसे ही निकलता हूँ स्क्रू ड्राइवर के मदद से। तो ये देखिए मेरा जो लॉक है ये बाहर निकल गया है। अब इसको हम आ, इस वायर के कनेक्शन करने से पहले ये जो लॉक है दोस्तों, ये लॉक को भी हम अंदर आ, लगा लेंगे। आप देखिए ये जो हेडफोन का जो एक साइड का वायर है दोस्तों स्पीकर का, तो इसमें भी कस्टमर का प्रॉब्लम था कि एक साइड हमारा बंद हो गया था। तो ये देखिए अंदर से इसका वायर जो है वो पंच हो गया था, तो जितना भी वायर ख़राब था उसको काट के हम अलग कर दिया है। अब इसका जो मेन काम है, ये जो नेक बैंड है, इस नेक बैंड को काट के इसके अंदर से हमको वायर निकालना है। पहले हम इसमें मार्किंग कर लेते जे कितना हमको काटना है, तो नाइफ के मदद से हम मार्किंग कर दिया है। अभी देखिए मेरे पास जो सोल्डरिंग आयरन है, इसी के मदद से हम इसको काट करेंगे। ये सोल्डरिंग आयरन भी मैंने बनाया है दोस्तों, और इसका जो वीडियो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा कि कैसे आप एकदम कम से कम पैसा खर्च करके कैसे सोल्डरिंग आयरन बना सकते हो, आपका पुराना जो सोल्डरिंग आयरन रहता है उसी से। तो इसमें देखिए हमने वायर को काट करके, जो प्लास्टिक है प्लास्टिक को काट करके रबर बैंड को हमने वायर को बाहर निकाल लिया है। अब दोस्तों सबसे मुश्किल काम है, मुश्किल काम क्या है आपको पता चलेगा। तो पहले हम लॉक को लगा लेते। तो ये देखिए थोड़ा पैसार बना के लॉक को अंदर रख दीजिए। अब इसमें बाद में हम ग्लू लगाएंगे या क्या लगाएंगे देखेंगे दोस्तों। तो पहले इसमें जितना भी वायर है इसको हम एक एक करके साफ कर लेंगे, क्योंकि ये वायर दोस्तों बहुत ही मजबूत होता है, लेकिन इसका एक ही प्रॉब्लम रहता है दोस्तों, ये वायर सोल्डर आसानी से नहीं पकड़ता है। मतलब आप सोल्डर करने जाओगे तो इसमें काला काला हो जाएगा इसका जो वायर है, तो उसमें थोड़ा सा फैल जाता है इसका वायर, ठीक से सोल्डर नहीं होता है। और दोस्तों जब बोर्ड में आप लगाने जाओगे तब वो ठीक से सोल्डरिंग भी नहीं होगा और एक वायर दूसरा वायर के साथ अटैच भी हो जाता है। तो बहुत सारा ब्लूटूथ नेकबैंड में मैंने ऐसा ही प्रॉब्लम दिखा है जो कि दूसरा टेक्नीशियन के पास से आता है मेरे पास, ये भी एक टेक्नीशियन के पास से मेरे पास आया है दोस्तों। तो इसमें टेक्नीशियन का आ, जो काम था दोस्तों उसमें थोड़ा चूक कर दिया, क्योंकि इसका जो वायर है इतना छोटा था कि आप ठीक से इसको सोल्ड कर नहीं सकते हो। वायर को बाहर निकाल के थोड़ा एक्स्ट्रा वायर निकाल के उसके बाद ही इसको कनेक्शन बनाने से हो सकता है। और इसमें हमने देखा था इसका जो बैटरी का कनेक्शन वो भी गलत लगा दिया था, आ, क्योंकि आ, शायद दो वायर खुल गया था, दो तीन वायर, और इसमें सल्फर लगा हुआ था, इसीलिए आ, ये ठीक से कनेक्शन नहीं बना। तो टेक्नीशियन उतना ध्यान नहीं दिया, इसीलिए शायद छोड़ दिया। तो इसमें इस काम में थोड़ा सा टाइम लगता है। आप हम लोग तो वीडियो को एडिट करने के बाद आ, मतलब जितना हम आप लोगों को दिखाना चाहते उतना दिखाते, लेकिन इसमें होता क्या है, इसमें होता है दोस्तों टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है अच्छा काम करने के लिए और अच्छे से काम करने के लिए। तो ये देखिए बारीकी से आपको एक एक करके वायर को सोल्ड करना पड़ेगा, आपका मन पसंद जब तक ना हो। तो आपका सोल्डरिंग अच्छा होगा तो आप ब्लूटूथ में आसानी से ये लग जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आ, तो ये देखिए एक एक करके मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ। उसके बाद हम इसका जो कनेक्शन है उसको करेंगे। तो दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में आप जाओगे तो बहुत सारा वीडियो आप लोगों को मिलेगा, उससे कुछ ना कुछ आप जरूर सीख सकोगे। आप टेक्नीशियन हो या नॉन टेक्नीशियन हो दोस्तों, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, हर एक मेरा वीडियो से सीख सकता है। मेरा वीडियो सिंपल तरीका का है दोस्तों, एकदम आप लोग के समझ में आ जाएगा। और दोस्तों वीडियो के ऊपर जो आई बटन शो कर रहा है वही पे क्लिक करके आप मेरा वीडियो देख सकते हो। वीडियो के एंड में भी आप लोगों को हमारा दूसरा वीडियो एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो अभी देखिए स्पीकर का जो कनेक्शन है इसको हम कर रहे हैं, एक साइड का जो स्पीकर है उसके बाद इसका कनेक्शन हम आ, सोल्डरिंग करेंगे। लेकिन उससे पहले हमको चार्जिंग का जो सेक्शन है, चार्जिंग प्रॉब्लम भी हमको चेक करना होगा और बैटरी भी हमको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि इसका बैटरी हमने देखा है बैटरी में जीरो वोल्टेज दिखा रहा है। तो दोस्तों बहुत दिन तक अगर बैटरी रख देते हो तो उसके बाद क्या होता है, फुल चार्जिंग भी होता है तो उसका सर्किट जो है उसका आउटपुट बंद कर देता है। उसका जो ड्राइवर सर्किट रहता है छोटा सा जो चार्जिंग प्रोटेक्शन के लिए, वो सर्किट आउटपुट में वोल्टेज बंद कर देता है, क्योंकि उसके अंदर जो रेगुलेटर आईसी रहता है उसका ही काम है। आउटपुट में वोल्टेज अगर नहीं लगता है तो वो आउटपुट का वोल्टेज जो है बंद कर देता है। आप उसमें कोई भी सिग्नल दोगे उसके बाद ही जो है आउटपुट का वोल्टेज फिर से चालू हो जाएगा। तो इसीलिए आप अगर बैटरी का जो कनेक्शन है दोस्तों उसको चेक करोगे आपको जीरो वोल्ट मिलेगा फुल चार्ज होने के बाद भी। तो ऐसा भी होता है दोस्तों, बहुत सारा बंदा लोग को पता है और जो जिन लोगों को पता नहीं है दोस्तों उसी के लिए हम बोल रहे हैं। तो आप देखिए इस ढांचे के अंदर हमको बैठाना है, लेकिन उससे पहले <clears throat> हम देखेंगे इसका जो पावर बटन है उसका जो टिप है दोस्तों, ये देखिए इसमें भी थोड़ा सा जो हमको रस्ट दिख रहा है, जो कि पानी आने के कारण भी होता है, मॉइस्चर के कारण भी होता है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, इसको ट्वीजर के ट्वीजर से पकड़ के नाइफ के मदद से इसको आहिस्ता आहिस्ता करके घिस के हम साफ कर लेंगे, क्योंकि बहुत सारा बंदा लोग का जो प्रॉब्लम रहता है कि पावर बटन हम दबाते हैं फिर भी ऑन नहीं होता है, बहुत ज़ोर से दबाते हैं फिर जाके ऑन होता है। कभी-कभी बोलता है हमारा जो ब्लूटूथ ऑन होता है लेकिन कभी-कभी होता है, कभी-कभी नहीं होता है, और कुछ ब्लूटूथ तो ऑन होने के बाद तुरंत ही बंद हो जाता है। तो उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम आता है ये पावर बटन का, क्योंकि बहुत सारा हमारा दोस्त लोग जो है वो सब्सक्राइबर भाई है जो कि हमको कमेंट भी करते हैं कि आ, हमारा ब्लूटूथ नेकबैंड जो है चार्जिंग भी हो रहा है और उसमें लाल लाइट भी जल रहा है, चार्जिंग होने के बाद ब्लू लाइट भी जल रहा है, लेकिन इसका जो बटन दबाने से ऑन नहीं होता है। तो उस टाइम मैं बताता हूँ, आप लोगों को समझ में आता है कि नहीं हमको पता नहीं, लेकिन इसमें आप लोग देख लिया पावर बटन को कैसे साफ करना है। तो बहुत सारा जो प्रॉब्लम का सॉल्व आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। आप देखिए मेरा जो ब्लूटूथ ये सर्किट है, इसमें जो जितना भी कनेक्शन है आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है। तो इसमें हम एक एल ई डी लाइट से देखिए बैटरी का वोल्टेज हम चेक करेंगे एक एक वायर को टच करके। तो दोस्तों इसमें वोल्टेज नहीं आ रहा है, नहीं तो हमारा एल ई डी ग्लो हो जाता। तो शायद बहुत दिन तक ब्लूटूथ को रख दिया है, इसीलिए सर्किट से आउटपुट निकलना, बैटरी का सर्किट से आउटपुट निकलना बंद हो गया। तो अब हम एक बार जो है इसका जो बैटरी का वायर है दोस्तों उसको हम खोल लेंगे और उसको काटने के बाद, वायर को काटने के बाद फिर से सोल्डर करके हम बैटरी में जोड़ देंगे। तो कभी-कभी जो है बैटरी का सर्किट में आप आयरन से सोल्डर करने जाओगे तो उसमें भी आपका सर्किट चालू हो जाता है। तो ये देखिए हम थोड़ा चेक करेंगे इसका वायर जो है कैसे हो सकता है कट गया है, आ, इसीलिए इसके ऊपर में जो इंसुलेटर है देखिए सफ़ेद वाला इंसुलेटर है या दूसरा जो ट्रांसपेरेंट इंसुलेटर होता है उसको हम नेल के मदद से इसको छील के बाहर निकाल लेंगे। तो इसमें हमको बैटरी में वायर में कुछ भी खराबी नहीं दिख रहा है। तो जहाँ पे सोल्डरिंग किया था उसी जगह हम थोड़ा सा काट के वायर को अलग कर दिया, क्योंकि उसी से ज़्यादा प्रॉब्लम आता है।
तो थोड़ा सा हटा दिया है। अभी इस वायर को सोल्ड करके हम बैटरी में जोड़ देंगे। तो जोड़ देने के बाद हम आउटपुट इधर से हम वायर से हम चेक कर लेंगे कि आउटपुट हमको वोल्टेज जो है वो मिल रहा है कि नहीं। तो ये देखिए हमने सोल्ड कर दिया। अभी आउटपुट वोल्टेज हम चेक कर रहे हैं एक एक वायर में। और अगर आपको कलर देख के भी आप कर सकते हो कि कौन सा वायर में आप बैटरी में जुड़ा हुआ है। अब देखिए बैटरी में तो वोल्टेज है, आउटपुट में वोल्टेज नहीं मिल रहा है। शायद सही वायर को हमने कनेक्शन चेक नहीं किया, तो एक एक करके इसलिए कर रहे हैं हम। तो कोई ना कोई में ये देखिए दोस्तों वोल्टेज हमको मिल गया है, नेगेटिव और पॉजिटिव वाला वायर जो है हमको मिल गया है। तो अभी हम सर्किट में दोस्तों नेगेटिव और पॉजिटिव का कनेक्शन कर सकते हैं। तो बहुत ही सावधानी से इसको करना पड़ेगा। तो इस इत, ये बैटरी का जो कनेक्शन है दोस्तों, इस इतना बारीकी से आपको इसका सोल्डरिंग करना पड़ेगा कि कोई भी आ, वायर से वायर निकल के दूसरा वायर में ना टच हो जाए। तो उसमें क्या होगा, आपका यही प्रॉब्लम होगा, क्योंकि बहुत सारा ब्लूटूथ में होता है, मैं देखता हूँ कि जहाँ पे बैटरी का वायर सोल्डरिंग है दोस्तों, वही से दो एक पतला सा वायर निकल के जो नेगेटिव और पॉजिटिव के साथ कनेक्शन बनाता है। तो कभी-कभी कनेक्शन बनाता है तो वो तुरंत ही जो ब्लूटूथ सर्किट है वो बंद हो जाता है। तो यही कंप्लेन रहता है कि मेरा ब्लूटूथ चल रहा था, अचानक बंद हो गया, फिर से दबाने से नहीं चल रहा है, फिर से चल रहा है, कभी-कभी गर्म भी हो रहा है। तो इसी का कारण है दोस्तों जो बैटरी का कनेक्शन है, इसी कनेक्शन को आपको सही से करना पड़ेगा, एकदम बारीकी से करना पड़ेगा, उसमें कोई भी भूल या चूक आपका नहीं चलेगा। तो ये देखिए एक एक करके हम जो हेडफोन का आ, जो कनेक्शन है स्पीकर का, तो उसी को कर रहे। और अगर थोड़ा सा चूक स्पीकर का वायर में हो जाता है तो उसमें उतना प्रॉब्लम नहीं आता है, बंद नहीं होगा। उसमें साउंड आपका थोड़ा खरखर करेगा या साउंड ऑफ हो सकता है एक साइड का, तो उसमें प्रॉब्लम नहीं आता है उतना। लेकिन बैटरी का कनेक्शन के मामले में आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये देखिए सारा कनेक्शन हमने कर दिया है। अब इसमें और एक बटन लगाने की ज़रूरत है जो कि हमने नहीं लगाया। हमारा ब्लूटूथ जो है दोस्तों चार्जिंग होने लगा, आप लोग देख रहे हो। तो एक ब्लूटूथ को चलाने के लिए उसका जो पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन होने से काम बन जाता है। तो दोस्तों इसमें हम वॉल्यूम अप का तो है, हमने पावर में एक बटन लगा दिया है।
क्योंकि अभी उतना टाइम नहीं है, वीडियो भी लंबा हो गया कि आपको कैसे ये बटन के लिए जो टिप है वो टिप कहाँ से आपको मिलेगा। तो हम दूसरा किसी वीडियो बनाएंगे दोस्तों, तो उसमें हम बताएंगे, दिखाएंगे कि कैसे आपका बटन गुम होने से आप कैसे उसमें दूसरा बटन लगा सकते हो, कौन सा चीज़ आप लगा सकते हो। तो अभी देखिए हमने सर्चिंग कर रहा हूँ ब्लूटूथ, अभी इसमें नाम आएगा बोल्ट का। तो थोड़ा सा जो है टाइम लग रहा है दोस्तों। तो ये देखिए इसमें बोल्ट ऑडियो आ, इसमें लिखा है, आ गया है। तो इसको हम कनेक्ट करते तो ऊपर में हमारा जो है नाम आ जाएगा। तो थोड़ा सा टाइम ले रहा है दोस्तों, शायद आ गया है ऊपर में, देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों मेरा जो बोल्ट का ब्लूटूथ नेकबैंड है ये बिल्कुल आ, सही हो गया, अब कनेक्शन भी बन गया है। तो okay, thank you watching my video.